नमस्कार, आज हम देखेंगे कि कैसे खेल खेल में हम गणित के मुश्किल टॉपिक्स को भी असानी से सीख सकते हैं आज हम खेल खेल में भाग करना सीखेंगे जैसा कि इस एक्टिविटी में आप देख रहे हैं हमने यहाँ पर कुछ कटोरियां रखी हैं कुल मिला कर ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ कटोरियां मेरे पास इस बोक्स में कुछ बीड्स हैं इसमें मैंने कुल 40 बीड्स अभी रखे हैं आईए देखते हैं कि यदि 40 को हमने 8 से भाग करना हो तो कैसे करेंगे सबसे पहले मैं कुछ बीड्स को अपने हाथ में ले रहा हूँ और इन बीड्स को एक एक करके मैं परते कटोरिय में डालूगा एक इसमें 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 एक इदर और एक ही इदर उसके बाद कुछ और बीड्स लेकर मैं फिर से सभी कटोरियो में एक एक बीड्स रखूँगा फिर से सभी में एक है एक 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 और एक इसे प्रकार से फिर से एक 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 और एक एक और एक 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 और एक और एक और एक मेरे पास बीट्स खाली हो गई इसका मतलब मैंने सभी बीट्स को बराबर इन कटोरियों में बाटा और हमने देखा कि सभी कटोरियों में बराबर बीट्स है आएए देखें कि परते कटोरियों में कितने बीट्स डाले गई मैं आपने साथी को कहूंगा कि इनको Zoom करके दिखाए इस کटोरी में 1, 2, 3, 4, 5 beats है इसमें भी 1, 2, 3, 4, 5 beats है इस परकार हम देखते हैं कि सभी कटोरीों में बराबर 5 beats है इसका मतलब यदि हमने 40 beats को 8 कटोरीों में बराबर बराबर बाड़ा तो परते कटोरी में पांच बीज आए इससे हमारी समस्या का हल मिलता है कि 40 को 8 बुराबर भागों में बाटने पर हमें 5 गयाद होता है यानि 40 को 8 से भागदर कर 5 प्रांच को इस प्रकार से बचे यदि खेल खेल बर beads को बराबर बराबर कटोरियों में रखें आठ के बजाए 6 या 5 कटोरिया या 10 कटोरिया भी रखी जा सकती है यदि इस तरह से beads के माध्यम से उनको कटोरियों में बराबर बांट कर बताया जाए तो बच्चे भाग को बहुत अच्छे से सीख सकते है और इसी प्रक्रिया से ये भी देख सकते हैं कि बराबर बांटने पर कितनी beads शेश बची जो सब में बराबर आगे नहीं बच सकती तो भाग बहुत अच्छे से इस एक खेल के माध्यम से बच्चों को सिखाई जा सकते हैं